असलाम वालीकूम मेरे नाम उसामा एखलाक है आज हम सेखेंगे कि फ्री स्वीच को सेंट ओएस पर किस तरह इस रॉल कर सकते हैं अग इस वक्ड जो मैं सेंट ओएस का वर्जन यूज कर रहा हूं सेंट ओएस 5.10 यूज कर रहा हूं और फ्री स्वीच की कमपेटिबिलेटी यूज कर रहा हूं वो मैं आपको शो करा देता हूं फ्री स्वीच की कमपेटिबिलेटी जो यूज कर रहा हूं 1.2.0 क्योंकि ये कमपेटिबिलेटी इसलिए बताए कि अगर आप सेंट लेनिक्स का कोई और फ्लेवर यूज कर रहे हूं और फ्री स्वीच कोई और सा यू स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे नहीं तो कुछ आपको एडिशन या सब्ट्रेक्शन इसमें करनी पड़ेगी तो स्टॉल करना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि हम किस तरह से फ्रेस्विच को बैसिक स्टेप्स के तुरू स्टॉल कर सक सकते हैं तो सबसे पहले हमें इस इस्टॉल करने के लिए इसको डाउनलोड करना पड़ेगा उसके लिए हम यूज करेंगे वी गैट कमांड और यहां मैंने लिंक शॉआउट किया हुआ है जो आप देख सकते हैं फाइल्स.faceswitch.org faceswitch-10-1.2.0.r.bz2 और इसको जो एक् लिंग करने का तरीक पता जाए वाल एक पूल दें तो इसलिंक के प्रेस्ट करेंगे उशक केको मैख करेंगे और इसके बाद जो है इसके जो साउंड्स हैं जो reply back sounds होते हैं या तो recording के दुरान sound होते हैं या calling के दुरान sound होते हैं वो हम install करेंगे तो first of all हम installation start करते हैं इस वक में root directory पे हूँ backslash की यहां CD करके मैं USR पे चले जाता हूँ और फिर local और फिर मेरे पास जो है SCR पे मैं SRC अब जो है हम SRC directory पे आ चुके हैं और यहां मैंने इसका already setup in a install किया हूँ है क्वाण है कि हम time आपको था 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 name no लदा खनूह नौई इनस्टाल किया हो और इसको लगूत एय श्याच ऐ किया हुआ तो internCar me किया हूँ है है वे लेकिन मैं आपको HERE command बता दूग किस तरह से आप इसका setup install करेंगे wget की command use करेंगे और आगे जो further मैंने आपको link दिया है इस link को यहां से copy करेंगे या आप अपने पार इसको not down कर सकते हैं और यहां पे इसको paste करेंगे जैसे यह आप enter दबाएंगे तो यहां आपकी downloading शुरू हो जाएगी free switch की और इस downloading के बाद जो हम इसको extract करेंगे tar और यहां से मैं इसको command को आपको show कर देता हूँ extract करने की command जो है मार पस untar करने की command जो है jxf free switch और यह इसका आगे address है इसको मैं यहां से copy करके आपको यहां पे show out कर देता हूँ अब यहां basically sorry मैं चीज़ कंफर्म कर लूँ okay right यहां tar के लिए आप देख रहे होंगे jxf यूज हुआ है नहीं तो normally हमारे पास दूसरी command यूज हो रही होती है लेकिं jxf इसलिए यूज किया है क्यूंकि हमारे पास tar.gc नहीं है tar.bz2 है तो bz2 को extract कर देख लिए jxf यूज होता है जैसे ही आप यह दबाएंगे यह command लिके आप इंटर करेंगे तो आपके पास यह blue color का show हो रहा है यह extract को भी file आपके पास show हो जाएगी अब इस file के बाद आप इसके अंदर इंटर हो जाएंगे अब जैसे हम यह command प्रेस करेंगे तो यह अपनी configuration start कर देगा और इस configuration के बाद जो है further हम इसको Mac करेंगे और Mac के बाद sound करेंगे तो इस तरह से आपका free switch complete हो जाएगा और उसको हम use कर सकते हैं इसको हम use कर सकते हैं इसको हम use कर सकते हैं और तर यह में complete होने का अंतजार कर रहा हूं ताकि मैं आगे Mac की कमारे इस्तमाल कर सकूं अब आप मेक को लिए अब आप आप यह लिए कर सकते हैं अब आप मादीर का इतना करेंड़ आप में अबनी जाद जाल्स है जिए भी जितनी भी फाज उसने अंटार की है और एक्स्टेक की है उसको कॉन्फिगर कर रहा है आपके सेंट ओएस के ओपर ताके वो जह पॉपरली वर्क आउट कर सकें आप इसमें देख भी सकते हैं कि लास्ट में जो है यह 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 और नो के टेक्ट शो कर रहा है तो इसका मतलब यह कि वो चेकिंग कर रहा है कि आपके सिक्स्टेम के साथ जो है कौन जी फाइल को यूज करेगा और इसको इंस्टॉल करेगा जब तक मैं आपको इसका यह दिखा दू हम यह फर्स स्टेप कर चुके हैं सेकंड स्टेप हमने भी परफॉर्म कर दिया है और थर उसके बार लास्ट में हम साउंड को कॉन्फिगर कर देंगे लेकिन यह साउंड जो है डाउनलोड ओनर में काफी टाइम लेते हैं मिनिमम फॉर्टी टू थारी मिनिट्स लेंगे डिपेंड और इंटरनेट स्पीट तो हम इसको यहीं पर साउंड को जब इस्टॉलेशन मे तो एक बार और मैं दोरा दूँ इस बात को कि आपके लिए बहतर यह होगा कि सैंट ओएस वन जिरो यूज करें और फ्रीर सूइच के यही वर्जिन यूज करें ताकि आपको इंस्टॉलेशन में कोई दिश्वारी ना हो कि अपर एक इस वक्ति यह रिजिस्टर कर रहा है आपके जो भी आपने इस्टॉलेशन करिए इस्टॉलेशन के बाद यहां पर आप जैख सकते हैं कि यह कॉन्फिगरशन आ गई है यहां पर और जो भी चीज़ इसने कॉन्फिगर कर दिया है हो इसको यहां पर इसने शो कर दिया है अब नेक्स जो है इसको हम MAK करेंगे में के मैं कमांड से यह तमाम इस्टोलेशन जितनी वे इस नें स्टोलेशन करी ऐसको इड़ेस्ट कर देका हcents कुछ ररनिंग के लिए पहर इंस्ट्रेशन इसने कर दी है ये भी कुछछ टाइम लेगी और इसके बाद जो ए empos को डंडोרט करेंगे ताकि वो इसके साथ M.L के work out कर सके जो caller ूँून होती है डाइल होती है रेटिंग टून होती है इसके लावा और झाहे और होते हैं जो के आपो required होंगे इसके साथ वर्क आउट करवाने के लिए क्योंकि उसके बगए आपके इंस्टॉलेशन कंप्लीट नहीं होगी तो यह मैक कमांड भी लग चुकी है इस पर और मैं फर्दर यहां से कमांड को डाउनलोड करूँगा सुरी कॉपी करूँगा मैक आल और इंस्टॉल साउंड सेडी साउंड डेश इंस्टॉल सीड इसपैस सीडी डेश एमो एच इंस्टॉल इसको मैं जैसे कॉपी करके इंटर करूँगा अब मैं जैसे इसको इंटर करूँगा तो इंस्टॉलेशन मेरे बास शुरू हो जाएगी और यह तक्रीवन ट्वेंटी मिनिट्स टू थार्टी मिनिट्स लेगी डेपेंड और इंटरनेट स्पीड और आपकी इंस्टॉलेशन पूरी हो जाएगी और इसके बाद आप फ् थैंक यू फो यू ताइम